सपा नेता और अ, अफजाल अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। अफजाल जी, आप मुख्तार अंसारी से मिले हैं, क्या कुछ देख पाए हैं, क्या कुछ समझ पाए हैं?
देखिए, मुख्तार के साथ ये एक हादसा, इस बार फिर उसकी जान अभी आज देखने के बाद हमें इत्मीनान हुआ है कि अभी इस घटनाक्रम में तो वो बच गया है। हम लोग तो यही सोच के चले थे। तीन बजे भोर में जब खबर पहुंची कि वो मेडिकल कॉलेज में एडमिट कर दिए गए और कई दिनों से ये चल रहा था कि उन्हें जहर दिया गया है। जेलर, डिप्टी जेलर और कई कर्मचारी सस्पेंड किए गए थे, लेकिन शुक्र है कि हॉस्पिटल समय से आ गए और यहाँ उपचार हुआ और उनका जीवन फिलहाल तो बचा हुआ दिखता है। अब आगे कोई और षड्यंत्र हो जाए।
आप लोगों ने कहा स्लो पॉइजन की बात कही है, आपने आज बयान में भी कहा है, एप्लीकेशन में
खाने में खाने में कुछ इस तरह के पदार्थ डाल दिए जा रहे हैं जिसको खा के व्यक्ति जो है,
क्या कुछ हुआ है? हाँ, आप मुख्तार अंसारी से मिले भी हैं अलग से, उन आपका क्या वार्ता हुई है?
यार मैं बता तो रहा हूं कि उन्होंने खुद कहा और डेट बताया कि इस डेट को और रात वाले खाने में मुझे दिया गया जहर, और उसके बाद मेरी फौरन तबीयत बिगड़ गई और तब से मैं कह रहा हूं वहीं इलाज होता रहा, जेल के डॉक्टर इलाज करते रहे, दो एक यहाँ से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से इलाज जाके करते रहे। जब सब कुछ काबू के बाहर हो गया और या अगर उन सबकी मिली भगत है तो उन लोगों ने ये समझ लिया कि अब डेड एंड के कगार पे है तो ये बॉडी कैसे जेल में इसको इसको कहीं अस्पताल में दिखा दिया जाए।
आप चाहते हैं कहीं और इनका ट्रीटमेंट हो?
हमारे हम ज्यों कहेंगे कि इनका ट्रीटमेंट कहीं और हो, हो सकता है आगे आज ही इस अस्पताल से भी भगा दिए जाए।
आपने एक मामले की भी बात की कि वहां गवाही ना हो पाए, इस वजह से किया गया।
जी हाँ, यही है मंसूबा। अभी तो जो सामने दिख रहा है वो सिर्फ यही है कि उसरी कांड वाले में जो गवाही शुरू हो गई है उस मामले में मुख्तार अंसारी वादी मुकदमा है। अगर वो गवाही कर देंगे तो गुनाहगार को उसके गुनाह की सजा मिल जाएगी।
उमर अंसारी को जानकारी मिल रही है, मिलने नहीं दिया गया।
नहीं मिलने दिया गया, नया कानून लगा दिया गया, कहीं भी तीन आदमी मिल सकता है और आधा घंटा मिल सकता है। यहां कह दिया गया कि जेल नहीं अस्पताल है, यहां पांच मिनट मिलाएंगे। अच्छा सर, ये सर पांच मिनट मिलाइए। उसके बाद कह दिया गया कि दो ही मिलाएंगे। हम लोग क्या करें, हम उनके जो आदेश है उसको स्वीकार करते हैं।
आखिरी सवाल मेरा, मुख्यमंत्री कार्यालय में भी आपने फोन किया है,
हमने मुख्यमंत्री के आवास पे टेलीफोन किया था, नहीं बात हुई।
क्या बात हुआ?
बताया गया कि वो गोरखपुर में है। बात कराने के लिए कोशिश किया, बात करा दीजिए, तो उन्होंने बताया गया कि वो गोरखपुर में है, कल आएंगे, कल आप फोन कीजिए, बात हो जाएगी।
तो कल कोशिश करूंगा बात करने की।
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ अफजाल अंसारी, मुख्तार अंसारी के भाई हैं और गाजीपुर से प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी के। इनका ये दावा है कि स्लो पॉइजन खाने में दिया गया है, जिसकी वजह से मुख्तार की हालत हुई है और मुख्यमंत्री आवास में आज संपर्क भी किया है और उनको उम्मीद है कि कल बातचीत होगी, इसके बाद ही कोई हल निकलता नजर आएगा। कैमरामैन नीरज के साथ समर्थ श्रीवास्तव, बांदा, आज तक।